नमस्कार, मेरा नाम अपराजिता सिंह है और आप देख रहे हैं indiasentinels। भारतीय नौसेना का एक P8I विमान अमेरिकी नौसेना द्वारा आयोजित Exercise Sea Dragon 2023 में भाग लेने के लिए 14 मार्च 2023 को Guam, संयुक्त राज्य अमेरिका पहुंच गया। ये इस अभ्यास का तीसरा संस्करण है। भारतीय नौसेना ने कहा कि 15 से 30 मार्च 2023 तक निर्धारित अभ्यास भाग लेने वाले देशों के बीच समन्वित पनडुब्बी रोधी युद्ध पर जोर देगा। गौरतलब है कि उन्नत ASW अभ्यासों को शामिल करने के लिए इन अभ्यासों की जटिलता और दायरा पिछले कुछ वर्षों में लगातार बढ़ा है। आपको बता दें कि Exercise Sea Dragon 2023 आपसी विशेषज्ञता साझा करते हुए नकली और लाइव पानी के नीचे लक्ष्यों को ट्रैक करने में भाग लेने वाले विमानों की क्षमताओं का परीक्षण करेगा। इस अभ्यास में अमेरिकी नौसेना के P8A के साथ साथ भारतीय नौसेना के P8I, जापानी समुद्री आत्मरक्षा बल से P1, royal Canadian वायुसेना से CP 140 और Republic Of Korea Navy से P3C का प्रतिनिधित्व होगा। गौरतलब है कि इस अभ्यास का उद्देश्य मैत्रीपूर्ण नौसेनाओं के बीच उच्च स्तर के तालमेल और समन्वय बनाना है, जो उनके साझा मूल्यों और एक खुले समावेशी indopacific के प्रति प्रतिबद्धता पर आधारित है। Exercise Sea Dragon की बात करें तो Exercise Sea Dragon एक द्विवार्षिक बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास है जो Anti-Submarine Warfare यानी कि ASW प्रशिक्षण रणनीति और प्रक्रियाओं पर केंद्रित है। ये अभ्यास साल 2015 से आयोजित किया जा रहा है और इसका आयोजन अमेरिकी नौसेना द्वारा किया जाता है। इस अभ्यास में भारत, जापान, कनाडा और कोरिया गणराज्य सहित भारत प्रशांत क्षेत्र के कई देशों के नौसैनिक बलों की भागीदारी शामिल है। इस अभ्यास का उद्देश्य मित्र राष्ट्रों के बीच आपसी विश्वास और सहयोग को बढ़ावा देने के साथ साथ भाग लेने वाली नौसेनाओं की सामूहिक ASW क्षमताओं को बढ़ाना है। अभ्यास का दायरा और जटिलता पिछले कुछ सालों में बढ़ा है, जो हिंद प्रशांत क्षेत्र में ASW के बढ़ते महत्व को दर्शाता है। अभी खबरों में बस इतना ही। आगे सेना से जुड़े खबरों के लिए देखते रहें indiasentinels।